हेलो फ्रेंड, मैं स्मृति आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel study with Smriti में। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ बिहार gk और इस क्रम में जो मैंने टॉपिक लिया है वो है बिहार का स्वतंत्रता संग्राम। ये उन सारे स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल होने वाला है जो बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और साथ में बिहार एसएससी की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि बिहार के स्वतंत्रता संग्राम से मैक्सिमम प्रश्न जो हैं वो पूछे जाते हैं प्रतियोगिता परीक्षाओं में। बिहार स्पेशल ये टॉपिक्स हैं और चलिए हम लोग जानते हैं बिहार के स्वतंत्रता संग्राम से कुछ महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न। सबसे पहला प्रश्न जो मैंने शामिल किया है वो है, किस पत्रिका के भारतीय संपादक को हटा करके सरकार ने उसके स्थान पर कनिंघम को नियुक्त किया था? इसका उत्तर है बिहारी। बिहार के पृथक प्रांत बनाने की मांग की प्रस्तुति में सक्रिय रहे दो अखबार, वो कौन कौन से अखबार थे? दी बिहारी और दी बिहार टाइम्स। ये दो अखबार जो थे वो बिहार को पृथक प्रांत बनाने के आंदोलन में सक्रिय थे और इसके संपादक थे दी बिहारी जो पत्रिका थी उसके संपादक थे बाबू महेश्वरी प्रसाद। अब क्या था कि बाबू महेश्वरी प्रसाद के स्थान पर कनिंघम को नियुक्त कर दिया गया था। तो यही प्रश्न पूछा पूछा गया है यहाँ पर। अगला प्रश्न है कि किसने हिंदू बॉयज एसोसिएशन नामक संस्थान की स्थापना की? इसका उत्तर है बंकिम चंद्र मित्र। चूँकि मैं यहाँ एक्सप्लेन इसलिए कर रही हूँ प्रत्येक प्रश्न के उत्तर को, क्योंकि बिहार में जो प्रश्न पूछने की जो प्रवृत्ति रही है बिहार के प्रतियोगिता परीक्षाओं में, कि वहाँ एक ऑप्शन मिलता है लास्ट में, जो एक ऑप्शन रहता है जो काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है। यदि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे तो आप प्रश्न का उत्तर सही तरीके से नहीं दे सकते हैं। तो यहाँ सिर्फ वन लाइनर्स पढ़ाने से काम नहीं चलेगा, उसका उसके आंसर का का एक्सप्लेनेशन जो होगा वो भी आपको जानना अत्यंत आवश्यक होगा। तो हम लोग जानेंगे बंकिम चंद्र मित्र के बारे में, जिन्होंने हिंदू बॉयज एसोसिएशन की स्थापना की थी। हुआ क्या था कि 1913 ईस्वी में सचिंद्र नाथ सान्याल ने पटना में अनुशीलन समिति की एक शाखा खोली और इस जो शाखा थी अनुशीलन समिति, उसके संचालन का जो श्रेय था वो पटना में बीएन कॉलेज के एक छात्र थे बंकिम चंद्र मित्र, उनको मिला हुआ था। तो आपने जाना कि बंकिम चंद्र मित्र कौन थे, तो ये बीएन कॉलेज के एक छात्र थे और अनुशीलन समिति की देखभाल ये कर रहे थे। लेकिन बंकिम चंद्र मित्र ने एक और एसोसिएशन की स्थापना की जिसका नाम था हिंदू बॉयज एसोसिएशन। तो इतनी चीज़ों को आपने जाना बंकिम चंद्र मित्र के बारे में। अब अगला प्रश्न है, बनारस षड्यंत्र में कौन शामिल था? तो इसका भी उत्तर है बंकिम चंद्र मित्र जो है वो बनारस षड्यंत्र में शामिल थे। तो चलिए हम लोग थोड़ा कुछ और भी बातें बंकिम चंद्र मित्र के बारे में जान लें। हिंदू बॉयज एसोसिएशन की इन्होंने स्थापना की और इन इन्होंने विवेकानंद की पुस्तक, इन ये जो हिंदू बॉयज एसोसिएशन है वहाँ पर विवेकानंद की पुस्तकें जो हैं उनको पढ़ाई जा उसको पढ़ाई जाती थी। तेरह फरवरी 1914 ईस्वी को बंकिम चंद्र मित्र के घर की तलाशी ली गई पुलिस के द्वारा और इस पुलिस की तलाशी में क्रांतिकारी साहित्य जो थे वो बंकिम चंद्र मित्र के घर से बरामद हुए थे। हुआ क्या कि 1915 इसमें ईस्वी में बंकिम चंद्र को सचिंद्र नाथ सान्याल के साथ बनारस षड्यंत्र कांड में पकड़ लिया गया था।
अब आपने जाना कि बनारस षड्यंत्र कांड में किनको किनको पकड़ा गया था तो सचिंद्र नाथ सन्याल के साथ बंकिम चंद्र मित्र भी पकड़े गए थे। अगला प्रश्न है कि दरभंगा में बिहारी छात्र सम्मेलन का आयोजन कब हुआ था? तो दरभंगा में बिहारी छात्र सम्मेलन का आयोजन अप्रैल 1940 ईस्वी में हुआ था। अब थोड़ा हम लोग ये इसके बारे में हम लोग डिटेल में जानेंगे और भी जैसे इसके बाद में मैं आपको बिहार स्पेशल में ही आपको डिटेल में इसके बारे में पढ़ाऊँगी कि दरभंगा में किस प्रकार ये छात्र, बिहारी छात्र सम्मेलन जो है वो किस प्रकार से बिहार के स्वतंत्रता संग्राम में अपनी भूमिका निभाए थे। अगला प्रश्न है कि श्री शांति कुमार बख्शी क्या थे? इसका उत्तर है ये शांति कुमार बख्शी जो थे वो एक क्रांतिकारी नेता थे। श्री शांति कुमार बख्शी बिहार के राष्ट्रीय आंदोलन में इन्होंने अपना काफ़ी बहुत बड़ा योगदान दिया था। अगला प्रश्न है कि जयप्रकाश नारायण को राष्ट्रीय स्तर के नेता की पहचान किस संदर्भ में मिली थी? तो उन भारत छोड़ो आंदोलन में ये एक प्रमुख नेता के रूप में बिहार से भाग भी लिए थे और एक बहुत बड़े नेता के रूप में ही उभरे हुए थे भारत छोड़ो आंदोलन के समय ही, और उसी समय इनको राष्ट्रीय स्तर के नेता के रूप में भी पहचान मिली थी। 1942 भी ईस्वी के भारत छोड़ो आंदोलन में किस जिले को अपराधी जिला घोषित किया गया था? तो ये है, इसका उत्तर होगा सारण। सारण को भारत छोड़ो आंदोलन में अपराधी जिला घोषित किया गया था। अगला प्रश्न है कि 30 अप्रैल 1908 के मुजफ्फरपुर बम कांड में किसकी हत्या का प्रयास किया गया था? इसका उत्तर है जज किंग्सफोर्ड। अब देखिए हुआ क्या था, मुजफ्फरपुर बम कांड कब हुआ था? ये हुआ था वर्ष 1908 ईस्वी में। इसके जो अभियुक्त थे वो थे खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी, प्रफुल्ल चंद्र चाकी। इन्होंने मुजफ्फरपुर के जिला जज किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया था। उन्होंने बम भी फेंका, परंतु मृत्यु हो गई किसकी? वो किंग्सफोर्ड जो थे वो तो बच गए, लेकिन वकील पिंगले कैनेडी की पत्नी और पुत्री, इन दोनों की हत्या हो गई थी। प्रफुल्ल चंद्र चाकी वहाँ से भाग खड़ा हुआ पुलिस के डर से, लेकिन अंत में उसने आत्महत्या कर ली। खुदीराम बोस जो थे वो पकड़े गए और उनको फांसी की सजा मिली थी। अगला प्रश्न है कि गांधी ने सर्वप्रथम किसान आंदोलन में भाग लिया था, तो किस किसान आंदोलन में गांधी जी ने सर्वप्रथम भाग लिया था? तो ये था चंपारण सत्याग्रह। भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग जो हुआ था ये 1917 ईस्वी में चंपारण में ही किया गया था। और भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग अगर पूछा जाए तो इसका उत्तर होगा चंपारण, और 1917 में हुआ था। लेकिन अगर गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह का प्रयोग जो था वो दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय किस प्रमंडल में लगभग दो माह तक जनता का शासन था? इसका उत्तर है दरभंगा प्रमंडल। अगला प्रश्न है कि चंपारण आंदोलन में कौन-कौन संबंधित नहीं थे? तो देखिए इसमें ऑप्शन मैंने यहाँ दे रखा है कि राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, जे बी कृपलानी और जयप्रकाश नारायण। तो इसका उत्तर होगा जयप्रकाश नारायण जो थे वो चंपारण आंदोलन से संबंधित नहीं थे, उनका कोई रोल नहीं था चंपारण सत्याग्रह में। चंपारण सत्याग्रह में महात्मा गांधी के सहयोगी थे राजेंद्र प्रसाद, ब्रिज किशोर, धरणीधर, अनुग्रह नारायण सिंह, जे बी कृपलानी, श्यामानंद सहाय, रामदयालु सिंह। इतने लोग जो थे वो चंपारण सत्याग्रह में महात्मा गांधी का साथ दे रहे थे। बताने का मेरा एकमात्र मकसद यही है कि आपका टॉपिक पे पकड़ पकड़ मजबूत हो सके, क्योंकि प्रश्न बिहार बीपीएससी में कुछ अलग तरीके से पूछे जाते हैं। लास्ट का जो ऑप्शन होता है काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है और उसको आप अच्छे तरीके से सॉल्व कर सकें उस प्रश्न का उत्तर, तो इसीलिए आपको पूरे डिटेल में जानना अत्यंत आवश्यक है। अगला प्रश्न है कि गांधी जी ने किस जिले के किसानों का दुख दूर करने के लिए सत्याग्रह किया था? तो ये उसका उत्तर होगा चंपारण। अगला प्रश्न है कि श्री मणिंद्र नारायण राय क्या थे? तो ये क्रांतिकारी थे श्री मणि मणिंद्र नारायण, पटना क्रांतिकारी पार्टी के नेता थे ये, और साथ में 1927 में स्थापित पटना युवक संघ में भी इनका प्रमुख योगदान रहा है। अगला प्रश्न है कि बिहार के गया में किसान आंदोलन को किसने जागृत किया था? तो बिहार के गया में किसान आंदोलन को जागृत करने वाले थे यदुनंदन शर्मा। ये था वर्ष 1931 ईस्वी। गया किसान आंदोलन का कारण था कि गया जिले में बकाश्त जमीन किसान को दिलाने के लिए जो आ, ये आंदोलन हुआ था और उसके प्रमुख नेता जो थे वो यदुनंदन शर्मा थे। अगला प्रश्न है कि बिहारी स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस कब स्थापित हुआ? तो ये स्थापित हुआ था 1906 ईस्वी में और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के प्रयास से हुआ था बिहारी स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस। अगला प्रश्न है कि कांग्रेस का गया अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो कांग्रेस के गया अधिवेशन की अध्यक्षता सी आर दास ने की थी और ये गया में अधिवेशन कांग्रेस का हुआ था दिसंबर 1922 ईस्वी में। अगला प्रश्न है कि बिहार में प्रभावती देवी किस जिल किस क्षेत्र की स्वतंत्रता सेनानी थी? तो इसका उत्तर है पटना। और प्रभावती देवी के बारे में जान लें कि ये प्रभावती देवी जो थी वो जयप्रकाश नारायण की पत्नी थी और पटना क्षेत्र में ये सक्रिय थी। अगला प्रश्न है कि भागलपुर में एक आजाद दस्ते का गठन किसने किया था? तो भागलपुर में आजाद दस्ते का गठन किया था सियाराम सिंह ने। अब थोड़ा हम लोग आजाद दस्ता के बारे में जान लें कि आजाद दस्ता का गठन जयप्रकाश नारायण ने किया था और यह स्थान था नेपाल के तराई के जंगलों में। आजाद दस्ते का गठन हुआ था जयप्रकाश नारायण के द्वारा, लेकिन बिहार प्रांतीय आजाद दस्ते का निर्माण किया था सूरज नारायण सिंह ने। बिहार में क्रांतिकारी गतिविधियों को आगे बढ़ाने में सूरज नारायण सिंह जो थे वो काफ़ी महत्वपूर्ण उन्होंने योगदान दिया था और सियाराम दल का इन्होंने एक गठन किया था। सियाराम दल का गठन किया था और इसके इससे प्रभावित क्षेत्र जो था वो था भागलपुर, मुंगेर, किशनगंज, बलिया, सुल्तानगंज और पूर्णिया।
तो आप आज का क्लास जो है वो यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बिहार के कुछ और भी प्रमुख इंपॉर्टेंट जीके को लेकर के। तो धन्यवाद।